आस्तीन का डिजाइन बनाने के लिए हमने आस्तीन की लंबाई 12 इंच ली है और आस्तीन के कपड़े को हमें इस तरीके से बीच में से दो भागों में कट कर देना है। आस्तीन में डिजाइन बनाने के लिए हम डेढ़ इंच चौड़ा एक लंबा सा कपड़ा लेंगे। इसे ऐसे फोल्ड करके हम यहाँ पे लगाएंगे। अब हम इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। अब हमें यहाँ से एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेनी है। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे और एक्स्ट्रा कपड़े को भी। अब हमें कपड़े को यहाँ से ऐसे फोल्ड कर लेना है। कपड़े को ऐसे फोल्ड करने के बाद अब हम इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद सेम स्टेप को फॉलो करते हुए जो हमारे दूसरे साइड का आस्तीन का टुकड़ा है उसमें भी फ्रेंड हम ऐसी डिजाइन बना लेंगे। तो हमारी दूसरी साइड की भी लाइन कंप्लीट हो चली है। अब दोनों डिजाइन को ज्वाइंट करने के लिए डेढ़ इंच चौड़ा एक लंबा सा कपड़ा लेंगे और आस्तीन के कपड़े को इसके ऊपर लगाते हुए एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेनी है। अब हम यहाँ पे सिलाई को स्टॉप करेंगे और ऐसे कपड़े को घुमाते हुए अब दूसरे साइड में हम आस्तीन के कपड़े को ऐसे ज्वाइंट करेंगे और इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। तो इस तरीके से आप दोनों आस्तीन के कपड़े को ज्वाइंट कर सकते हैं, वो भी बहुत ही इजी स्टेप को फॉलो करते हुए। अब हमें यहाँ से धागे को कट कर लेना है और नीचे की साइड से एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेनी है। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हमें इसमें डिजाइन बनाने के लिए एक लंबा सा चौड़ा सा बकरम लेना है। तो हमारी बकरम की लंबाई और चौड़ाई कितनी है ये नाप लेते हैं। बकरम की चौड़ाई चार इंच है और बकरम की लंबाई चौदह इंच है। अब हमें बकरम को ऐसे फोल्ड करना है। ऐसे फोल्ड करने के बाद अब हम इसकी लंबाई नापेंगे तो हमें ढाई इंच की लंबाई पे टिक लगाना है। तो यहाँ पे हम ढाई इंच की लंबाई पे टिक लगा लेंगे। अब इसके ऊपर हम ढाई इंच की लंबाई पे टिक लगाएंगे। अब इसके ऊपर वाला हमें साइज नाप लेना है, तो ये भी हमारा ढाई इंच है। अब इसे अच्छे से टिक लगाते हुए यहाँ से हमें एक इंच की चौड़ाई पे टिक लगाना है और इसे एक बराबर में लाइन अप कर लेना है। तो यहाँ से हम एक बराबर में लाइन अप कर लेंगे। ऐसे लाइन अप करने के बाद अब हमें यहाँ से लाइन अप कर लेना है जो हमने ढाई इंच पे टिक लगाया है। ढाई इंच पे टिक लगाने के बाद अब हमें ढाई इंच के बीच में एक बराबर में टिक लगाना है। ऐसे टिक लगाने के बाद अब हम इसे लाइन अप कर लेंगे। तो जहाँ जहाँ हमने बीच में टिक लगाया उसे लाइन अप कर लें। अब स्केल की सहायता से हम बर्फ़ी कटिंग में ऐसे लाइन अप करेंगे।
अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन ज़रूर सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हमें डिजाइन की कटिंग करनी है, तो यहाँ से हम इसकी कटिंग कर लेंगे। डिजाइन की कटिंग करने के बाद हमारे डिजाइन का लुक कुछ इस तरीके से आएगा। इसे इस्त्री की सहायता से हमें दूसरे कलर के कपड़े पे चिपका लेना है। तो ये देखिए हमने इसे चिपका लिया है। अब इस डिजाइन को तैयार करने के लिए हमें ऐसे इसमें बीच-बीच में कट कर देना है कपड़े को। दोनों साइड में हमें ऐसे कट कर लेना है। तो ये देखिए हमने दोनों साइड में कट कर लिया है। अब हमें गोंद लेना है। गोंद की सहायता से फ्रेंड हमें कपड़े को फोल्ड करके जिस शेप में हमारा बकरम है उसी शेप में हमें कपड़े को चिपका देना है। तो ये देखिए गोंद को ऐसे लगाकर हम बकरम पे ऐसे चिपका देंगे। अब इस साइड में भी हम गोंद लगा के ऐसे चिपका देंगे इसे। बिल्कुल इसी तरीके से गोंद की सहायता से जिस शेप में हमारा बकरम का कटिंग हुआ है बिल्कुल उसी शेप में हमें कपड़े को फोल्ड करते हुए बकरम पे चिपका देना है। हमारा एक साइड का लाइन कंप्लीट हो चला है। सेम स्टेप को फॉलो करते हुए हम दूसरे साइड की भी लाइन को कंप्लीट कर लेंगे। तो ये देखिए हमारा दूसरे साइड का भी लाइन कंप्लीट हो चला है। अब डिजाइन बनाने के लिए एक लंबा सा चौड़ा सा कपड़ा लेंगे। कपड़े की चौड़ाई आठ इंच है और कपड़े की लंबाई कितनी है ये नाप लेते हैं। कपड़े की लंबाई साढ़े सोलह इंच है। अब हमें कपड़े को ऐसे फोल्ड करके इसे बीच में से दो भागों में कट कर देना है। तो हमने कपड़े को बीच में से दो भागों में कट कर लिया है। अब हम एक लंबा सा चौड़ा सा कपड़ा लेंगे। कपड़े की चौड़ाई चार इंच है और कपड़े की लंबाई साढ़े आठ इंच है। तो अब हम इस वाले कपड़े में इसे ऐसे ज्वाइंट करेंगे। अब हमें दूसरे साइड में कपड़े को ज्वाइंट कर लेना है। तो यहाँ से हम दूसरे साइड में भी कपड़े को लगाकर ऐसे सिलाई कर लेंगे। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद हम यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेंगे। तो हमने एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर ली है। अब इसे हम ऐसे उल्टा करेंगे और यहाँ से कपड़े को फोल्ड करते हुए इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे।
हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हमें कपड़े को सीधा कर लेना है। तो हम कपड़े को सीधा कर लेंगे ऐसे और यहाँ से हमें ऐसे चुनट बनाना है। जो हमारा ग्रीन कलर वाला कपड़ा है वो अंदर की तरफ होना चाहिए। अब इस साइड से हम चुनट बनाएंगे और इसके ऊपर हम सिलाई चला लेंगे। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हमें आस्तीन के कपड़े को और ये चुनट वाले डिजाइन को ज्वाइंट करना है। तो ये रहा हमारा आस्तीन का कपड़ा। आस्तीन के कपड़े को हमें ऐसे ज्वाइंट करना है। जो ये हमारा आस्तीन के कपड़े में लंबी सी डिजाइन बनी है और चुनट वाले डिजाइन को ऐसे बीच में एक बराबर में ज्वाइंट करना है, जो कि सिलाई करने पे ये दोनों एक बराबर में आए। अब हमें यहाँ से धागे को कट कर लेना है। तो ये देखिए हमने बहुत ही अच्छे से इसे ज्वाइंट कर लिया है। अब किनारे की साइड से एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेंगे। एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग करने के बाद इसके ऊपर से हम एक और सिलाई चला देंगे, जिससे हमारा डिजाइन परफेक्ट शेप में बैठ जाएगा। तो फ्रेंड हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब जो हमने डिजाइन बनाया था बकरम वाला, उसे हम ले लेते हैं। उस डिजाइन को हमें यहाँ पे ऐसे लगाना है और जिस शेप में फ्रेंड हमारा डिजाइन है बिल्कुल उसी शेप में हमें इसके ऊपर सिलाई चला लेनी है। तो डिजाइन के दोनों साइड में हम सिलाई चला लेंगे, जिससे हमारा डिजाइन परफेक्ट शेप में बैठ जाएगा। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद किनारे की साइड से हमें एक्स्ट्रा डिजाइन की कटिंग कर देनी है ऐसे। एक्स्ट्रा डिजाइन की कटिंग करने के बाद अब हमें डिजाइन में यहाँ पर बटन लगा देना है। ये देखिए हमें ऐसे बटन लगाना है डिजाइन में। तो फ्रेंड हमारा डिजाइन बनके कंप्लीट हो चला है। Thanks for watching.